हरे कृष्ण। हमें सेल्फ डिपेंड भी रहना चाहिए, आत्मनिर्भर। हमें अपने पे भी भरोसा होना चाहिए। और इस विषय में एक छोटा सा दृष्टांत सुनिए और उसको समझने का प्रयास करना कि एक सर्कस में चार शेर थे और वो चारों शेर जो थे वो सर्कस में बड़े अच्छे अच्छे तमाशे दिखाते थे और सर्कस में उछल कूद करते थे, लोगों को हंसाते थे, अपनी कला दिखाते थे। वो शेर थोड़े से बूढ़े हो गए थे। अब शेर तो आखिर शेर ही होता है, भले बूढ़ा क्यों ना हो जाए। वो शेर बूढ़े हो गए थोड़े से। तो सर्कस वालों ने कहा अब इस शेरों का क्या करें, क्या करें? तो उन्होंने कहा कि अब इसको जंगल में छोड़ देते हैं। और उन चारों शेरों को जंगल में छोड़ दिया। और पता चला कि जब उनको जंगल में छोड़ दिया तो जंगली कुत्ते जो जंगल के थे उन्होंने चारों शेरों को मार डाला, शिकार बना दिया। शेरों को मार डाला जंगली कुत्तों ने जंगल में, और चारों शेर मर गए। अब सब जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट था वो ये देखकर हैरान हो गया कि कुत्तों ने शेरों को मारा है, ऐसे कैसे हो सकता है। उन्होंने सोचा कुछ तो हम इसके पीछे रिसर्च करेंगे, ऐसा क्यों। पहले तो पता चला ये किसी सर्कस के शेर है, चलो ठीक है। फिर पता चला कि आखिर इनको कुत्तों ने क्यों मारा जबकि ये शेर है। पता रिसर्च किया गया कि ये सर्कस में काम करते थे ना, ये सेल्फ डिपेंड नहीं थे और इनको सब कुछ तैयार किया हुआ मिलता था। ये अपनी मेहनत नहीं करते थे, ये अपना संघर्ष नहीं करते थे। इनको मांस चाहिए खाने के लिए, मटन चाहिए, जो भी चाहिए, उनको सब कुछ हाथ में मिलता था। यहाँ तक कि पानी भी इनको हाथ में मिलता था। हर एक चीज़ उनको हाथ में मिलती थी, हर एक चीज़। ये सेल्फ डिपेंड नहीं थे और ना ही अपनी कुछ मेहनत करते थे। इनको सब बना बनाया मिलता था। और जब ये जंगल में आए तो इन्हें लगा यहाँ भी बना बनाया शिकार मिलेगा, सब मिलेगा, और ये शिकार करना भूल गए और ये आत्मनिर्भर नहीं थे, ये सेल्फ डिपेंड नहीं थे और ये दूसरों पर निर्भर थे, इसलिए ये मारे गए। हमें भी इस छोटे से प्रसंग से, दृष्टांत से ये सीखना है कि हमें अपनी मेहनत, अपना संघर्ष करना है। हाँ, कृष्ण जरूर हमारे साथ हैं, भगवान जरूर हमारे साथ हैं, लेकिन इंसान कहता है अपनी मेहनत भी, भगवान कहता है कि अपनी मेहनत भी तुमको करनी है, अपने जीवन में संघर्ष करना है, अपने जीवन में तुमको मेहनत करनी है और साथ-साथ सेल्फ डिपेंड भी रहना है और खुद आत्मनिर्भर भी रहो। कब तक दूसरों के भरोसे पर रहोगे? हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। ये छोटा सा दृष्टांत आगे फॉरवर्ड कीजिए प्लीज। नए भक्त मेरे साथ, नए प्यारे मेरे साथ जुड़ सकते हैं व्हाट्सएप पे nine two eight four eight two six eight one zero, इसी नंबर पे अपना और अपने शहर का नाम ज़रूर व्हाट्सएप पे लिख के भेजें, हम आपको ऐड कर देंगे। और हमारे यूट्यूब चैनल दामोदर दास को ज़रूर सब्सक्राइब।